नमस्कार दोस्तों, Bikewala Subinay में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। और आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि TVS XL बारह जो पुराना वर्जन वाला मोपेड है, जो कार्बोरेटर इंजन है, उस टाइप का मोपेड में आपको Choke लगाकर स्टार्ट करने का क्यों ज़रूरत पड़ता है, क्योंकि मेरे काफ़ी सारे दर्शकों को और मेरे कुछ दोस्तों को भी ये प्रॉब्लम आपका हो रहा था कि गाड़ी को बार बार Choke लगाने का प्रॉब्लम ज़रूरत हो रहा है, खास करके आपका विंटर के सीज़न में। तो चलिए आपका देना होते हैं, फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और जान लेते हैं इसके रीज़न के बारे में। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, मेरे सामने है आपका T V S XL B S three का वर्जन वाला मोपेड। तो इस गाड़ी में मैं आपको पहले ये बता दे रहा हूँ कि इस गाड़ी में आपका ज़्यादातर जो बेसिक है ये आपका कार्बोरेटर इंजन लगता है। तो कार्बोरेटर वर्सन है, मतलब कार्बोरेटर इसमें लगता है। तो इस गाड़ी आपका बी एस थ्री का जो बेसिक वाला आपका मॉडल है, इसमें ही ज़्यादातर आपका जो है चोकिंग का आपका प्रॉब्लम देखा गया है। इस टाइप का जो आपका मोपेड होता है, इस टाइप का मोपेड में तो देखिए हम लोगों का जो Choke होता है, Choke हम लोगों का इस पोजीशन में रहता है, जो कि आपका जब आपका गाड़ी स्टार्ट करेंगे खास करके विंटर के सीज़न में, या अगर आपका तेल का सप्लाई ठीक से ना हो, तो उस केसेस में हम लोग क्या करते हैं कि इस Choke को इस टाइप से दबा कर उसके बाद आपका किक देते हैं, तो उसके बाद ये हम लोगों का जो गाड़ी है ये स्टार्ट होता है। तो बेसिकली ये आपका क्यों होता है पहले आपको ये बता दे रहे हैं। तो कार्बोरेटर में जो आपका ऑयल का नली लगा होता है, तो उस जगह से अगर आपका पेट्रोल का सप्लाई ठीक टाइप से ना हो, तो बेसिकली इस रीज़न से आपका Choke लगाया जाता है, ताकि जो पेट्रोल का सप्लाई है वो ठीक टाइप से हो और होने के बाद जो गाड़ी का जो इग्निशन है वो ठीक टाइप से आपका हो जाए। तो बेसिकली हम लोग देखते हैं कि विंटर के टाइम में अगर देखा जाता है कि गाड़ी आपको थोड़ा देर ज़्यादा मतलब खड़ा कर दिए, मतलब देर रात तक, या आपका ऐसा टाइम में जो जिस टाइम में आपका गाड़ी आपका पूरा का पूरा बंद होकर पड़ा हुआ है, खास करके देर रात तक या आपका सुबह के टाइम में, इस टाइप में अगर आपका पड़ा हुआ है गाड़ी, तो उस टाइम में आप देखिएगा कि गाड़ी में जो है आपका बंद होने का सिचुएशन हो जाता है, तो मतलब आपका Choke देकर स्टार्ट करने का सिचुएशन हो जाता है। तो उस केसेस में हम लोग क्या करते हैं कि जो आपका Choke है, Choke देकर आपको गाड़ी का स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग समर के केसेस में भी एक चीज़ देखते हैं कि समर के केसेस में भी काफ़ी सारे गाड़ियों में इसी टाइप का आपका प्रॉब्लम आ पड़ता है कि गाड़ी में Choke लगाने का सिचुएशन हुआ है। और Choke लगाने का सिचुएशन इतना खतरनाक तरीके से हुआ है, मतलब मान लीजिए आप अगर गाड़ी को थोड़ा दूर भी ले जाते हैं तो आपका जो गाड़ी है वो बंद पड़ने का कगार में आ पड़ता है, फिर से आपको Choke लगाना पड़ता है। तो बेसिकली आपका ये वाला प्रॉब्लम इसलिए होता है कि आपका कार्बोरेटर में कहीं ना कहीं नहीं ऑयल का जो नली है उसमें आपका कोई ना कोई जाम बेहतर में आपका रहा होगा, तो इस रीज़न से आपका एक प्रॉब्लम हो सकता है। दूसरा कारण है कि अगर आपका रेगुलर जो गाड़ी है वो काफ़ी दिनों से अगर आपका बंद पड़ा है, अचानक से अगर आप समर में ले गए या विंटर में ले गए, किसी भी सीज़न में ले गए, तो उस रीज़न से भी आपका उस जगह पे भी आपका ये प्रॉब्लम आ सकता है कि आपका ऑयल का जो है वो जाम हो है नाली और उसके रीज़न से भी हो सकता है। और एक तीसरा कारण होता है, अगर मान लीजिए गाड़ी अगर बहुत आप रफली चलाते हैं, झटका देकर चलाते हैं, कोई पहाड़ी इलाके में चलाते हैं जहाँ ऑयल का जो फ्लो है वो कहीं से भी आपका गड़बड़ आया तो उस जगह पर भी आपका ये चोक देकर चलाने का सिचुएशन जो है आ पड़ता है। इस टाइप का गाड़ी के केसेस में मैंने जितना दूर तक देखा है। और ज़्यादातर ये आपका जो गाड़ी है नॉर्मल अगर जो देखते हैं जिस टाइप का प्लग हम लोग यूज़ करते हैं, इसमें तो आपका नॉर्मल प्लग यूज़ करता है और एक लंबा प्लग होता है जो कि अभी आपका नया जो बी एस सिक्स वाला वर्जन में ज़्यादातर उसी मोड में देखा जाता है फोर स्ट्रोक में। तो ये वाला आपका जो टू स्ट्रोक गाड़ियों में है छोटा वाला वाला आपका प्लग होता है, तो इस टाइप में गाड़ी में भी आपका थोड़ा बहुत जो प्रॉब्लम है आपका चोक देकर स्टार्ट करने का, तो ये आ पड़ता है। तो ये आपका जो प्रॉब्लम है ये आपका एक बेसिक प्रॉब्लम है और ये आपका एक नॉर्मल केसेस आप बता सकते हैं। अगर आप गाड़ी को चोक देकर स्टार्ट करें भी उतना कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता गाड़ी में। अगर खास करके अगर आप देखते हैं कि बहुत ही ज़्यादा आपको चोक देने का ज़रूरत आ पड़ता है तो एक बार आपका जाकर मैकेनिक के पास से पूरा का पूरा कार्बोरेटर को ठीक कराइएगा और पेट्रोल से जो आपका नली है, नली को ठीक टाइप से साफ़ कराएगा या हो सके तो उस पाइप को ही चेंज करा दीजिएगा तो आपको ज़्यादा बेटर होगा। तो आशा करता है आज का आपको जो वीडियो है वो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। इसी टाइप का और भी वीडियो मेरे चैनल पे आपका अवेलेबल है, बहुत सारे आपका टॉपिक के रिलेटेड इसी गाड़ी में, तो वो भी चाहे तो अगर आप देख सकते हैं। तो आज तक के लिए इतना ही। जय हिंद और जय भारत।